मुझे यह कहते हुए बुरा लग रहा है, तुम्हारा ये कहना सही नहीं था, तुम्हारा मुझे डांटना ठीक नहीं था। वो ऐसे दिखाया मानो वो शरीफ हो, वो ऐसा दिखाया मानो मैंने उसे मारा हो। क्या आप इन सेंटेंसेस को English में ट्रांसलेट कर सकते हैं? आप इन्हें ट्रांसलेट करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ टेंसेस और ग्रामर ही नहीं, साथ ही साथ एडवांस English structure की भी नॉलेज होनी चाहिए। नो प्रॉब्लम, आज की वीडियो में हम वही सीखने वाले हैं, advance English structure with their meanings and examples. तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को क्लिक करिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला structure है गाइस, मुझे यह कहते हुए बुरा लग रहा है। कई बार आप ऐसे बोलते हैं, मुझे यह कहते हुए बुरा लग रहा है कि वह फेल हो गया। ऐसे हिंदी सेंटेंसेस को English में ट्रांसलेट करने के लिए आप I hate to say this का यूज़ करते हैं। कैसे करना है एग्जाम्पल देखिए। मुझे यह कहते हुए बुरा लग रहा है पर मुझे अब जाना होगा। आप इसे English में बोल सकते हैं, I hate to say this but I have to go now. I hate to say this but I have to go now. आप इस तरीके से इसे English में ट्रांसलेट कर सकते हैं। हमारा अगला एग्जाम्पल है, मुझे यह कहते हुए बुरा लग रहा है कि वह फेल हो गया। आप बना सकते हैं, I hate to say this he got failed. I hate to say this he got failed. आज का हमारा अगला structure है गाइस, तुम्हारा मुझे डांटना। कई बार आप ऐसे बोलते हैं, तुम्हारा मुझे डांटना सही नहीं था, या फिर तुम्हारा ये कहना सही नहीं था। ऐसे सेंटेंसेस को English में ट्रांसलेट करने के लिए आप योर स्कॉल्डिंग मी का यूज़ करते हैं। किस प्रकार से करना है एग्जाम्पल देखिए। तुम्हारा मुझे सबके सामने डांटना ठीक नहीं था। आप इसके लिए बना सकते हैं गाइस, आप English में बोलोगे Your scolding me in front of everyone was not fair. Your scolding me in front of everyone was not fair. आप इस तरीके से इसे बना सकते हैं। एक और एग्जाम्पल देखिए, तुम्हारा ये कहना कि मैं पागल हूँ मुझे अच्छा नहीं लगा। गाइस आप ऐसे डे टू डे लाइफ में बोलते होंगे, आप इसे English में बना सकते हैं।
Your saying that I was mad I didn't like. Your saying that I was mad I didn't like. आप इस तरीके से इसे सिंपली English में ट्रांसलेट कर सकते हैं। आज का हमारा अगला structure है गाइस, ऐसा दिखाया मानो वो। कई बार आप ऐसे बोलते हैं, वो ऐसा दिखाया मानो मैंने उसे मारा हो। ऐसे Hindi सेंटेंसेस को English में ट्रांसलेट करने के लिए आप made it look as if का यूज़ करते हैं। किस प्रकार से करना है एग्जाम्पल देखिए। वो पढ़ने लगा और ऐसा दिखाया मानो वो काफ़ी देर से पढ़ रहा हो। आप इसे English में बना सकते हैं। He started studying and made it look as if he had been studying for a long. He started studying and made it look as if he had been studying for a long. आप इस तरीके से बना सकते हैं। एक और एग्जाम्पल देखिए गाइस, वह रोने लगा और ऐसा दिखाया मानो मैंने उसे पीटा हो। गाइस आप ऐसे बोलते हैं डे टू डे लाइफ में, आप इसे English में बना सकते हैं। He started crying and made it look as if I had beaten him. He started crying and made it look as if I had beaten him. आप इस तरीके से इसे English में ट्रांसलेट कर सकते हैं गाइस। आई होप गाइस आज की वीडियो लेक्चर आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रही होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं कि आज की वीडियो लेक्चर आप लोगों को कैसी लगी। So thank you so much guys for watching this video. Keep watching and keep learning. Take care everyone.